तो राम राम जी, कैसे हैं आप सब? मैं सुमित। तो भाई काफ़ी दिनों से एक डाउट था मेरे दिमाग में और आज उस डाउट को हम यहाँ करेंगे क्लियर। डाउट क्या है वो भी मैं बता दूं। देखिए, अगर हम कहीं ट्रिप पर जाते हैं, कहीं घूमने जाते हैं, दो लोग सपोज करिए जैसे मैं और अमित भाई, तो क्या ये possible है कि हम इसकी रियर सीट को फोल्ड कर लें या कैसे भी इसमें ऐसा एडजस्टमेंट कर लें कि हम दो लोग इसमें रात में आराम से सो सकें, मतलब हमें होटल या रूम लेने की ज़रूरत ना पड़े, हम इसी में अपनी रात बिता लें और अपनी थकान दूर कर सकें। अगर ये possible है तो ये काफ़ी सही रहेगा, क्योंकि देखिए बहुत सारा खर्चा हम लोगों का जो है घर से निकलने के बाद होता है होटल्स में, तो अगर वो पैसा हमारा बचता है तो इससे बढ़िया कोई चीज़ हो ही नहीं सकती। लेकिन ऐसा करने से पहले हमें ये चीज़ देखनी होगी कि क्या इसकी रियर सीट फोल्ड करके हम बेड बना सकते हैं या नहीं, क्योंकि यहाँ पर एक चीज़ है मैं आपको बता दूं, ये टाइटेनियम वेरिएंट है और टाइटेनियम के अंदर आपको रियर सीट में सिक्सटी फोर्टी का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। ये पूरा वन पीस में आपको मिलता है और इसमें सिक्सटी फोर्टी का ऑप्शन नहीं है। दूसरी चीज़ वो भी मैं आपको बता दूं, देखिए जो स्पोर्ट वेरिएंट वगैरह आ रहे हैं उसमें क्या है, उसमें जो ये ट्रे है इसको आप एडजस्ट कर सकते हो ऊपर नीचे, मतलब वो इतनी ऊपर तक एडजस्ट हो जाती है जिससे कि एक फ्लैट बेड बन सके, लेकिन इसमें ये ऑप्शन नहीं है। तो चलिए इस चीज़ को कोशिश करके देखते हैं, इस चीज़ को ट्राई करके देखते हैं कि क्या ये possible है कि हम इसमें आराम कर सकें, एक बेड टाइप कुछ बना सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले हम करते हैं इसकी रियर सीट को फोल्ड। तो अमित भाई आप उधर आओ, ये देखिए इसके लिए रियर सीट को फोल्ड करने के लिए क्या है, ये दो स्ट्रिप दी हुई हैं, एक इधर एक उधर, इन दोनों को खींचते हैं ऊपर की तरफ। ये देखिए, तो ये भाई इसकी रियर सीट फोल्ड हो चुकी है। अब यहाँ पर ये आप देखो, ये इतना ज़्यादा गैप है, तो ये आप ये लगा लो करीब करीब पाँच इंची ऊंचा है ये हिस्सा और ये पाँच इंची नीचा है, तो इसमें भाई possible नहीं हो पाएगा मेरे हिसाब से। तो मैं पीछे से आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए ये कंडीशन है इस समय।
ये सीट आगे जाएगी नहीं,
तो देखिए स्पोर्ट वेरिएंट में क्या होता है कि ये वाली जो ट्रे है, है ना, इसमें नीचे boot वाली, ये एडजस्ट हो जाती है यहाँ तक, तो इसके हिसाब से अगर एडजस्ट होगी तो वो ट्रे आएगी यहाँ तक, तो फिर ये उसके बाद एक डेढ़ इंची का गैप रहता है, तो ये ज़्यादा आप मतलब इसको इग्नोर कर सकते हो, लेकिन इतने ऊंचे गैप को, चार से पाँच इंची के गैप को आप इग्नोर नहीं कर सकते। ये एक बहुत बड़ी दिक्कत बन सकता है आपको, मतलब लेट नहीं सकते आप इसके ऊपर। तो ये है भाई। बाकी एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये एडजस्टेबल नहीं है, ऐसा नहीं है कि आप इसको आगे कर लो या इसको आगे कर लो, ये नीचे से लॉक, अंदर इसमें लॉक लगे हुए हैं, कसी हुई है बोल्टों से, तो ये एक दिक्कत है। हम इसको या तो आप इसकी रिंच वगैरह लेकर चलो, इसको खोलो पूरी, इसको थोड़ा आगे कर लो और फिर टेम्परेरी बेड बनाने की कोशिश करो, लेकिन एज it is अगर आप चाहोगे जी सीट फोल्ड करके हम इसमें सो जाएं तो ये possible नहीं हो पाएगा। तो एक बार मैं आपको ये चीज़ करके भी दिखा देता हूँ। तो इसको निकालते हैं हम पार्सल ट्रे को, अमित भाई पकड़ना इसको। ये देखिए पार्सल ट्रे निकाल कर देखिए जगह खूब है, अच्छी खासी स्पेस है। मैं आपको इसमें अंदर घुसकर दिखा देता हूँ। अमित भाई आप घुसो, मैं कैमरा पकड़े हूँ, घुसना ज़रा इसमें। ये देखिए अगर इस तरह से भी,
अगर ये वो होती ना ऊपर तक आ जाता यहाँ तक तो तो बेड गिर के आराम से हो सकता था।
हाँ
पर ये जो गैप है ना ये
नहीं, इस पर लेट कर दिखाना थोड़ा पीछे तक, मान लो सिर अपना उस पर रखो सीट पर आप।
नहीं वैसा थोड़ा बहुत कंफर्टेबल सा लग रहा है मेरे को ऐसा कुछ भी नहीं है कि गद्दा डालने के बाद में सपोर्ट थोड़ी मिल जाए।
नहीं, इसके लिए हम ये कर सकते हैं कि आप घर से गद्दा लेकर चलो और यहाँ पर डाल लो जिससे कि ऊंचा हो जाए, है ना।
इस गद्दे को यहाँ डल जाए।
और इस सीट को अगर हम फ्रंट वाली को आगे करके देखते हैं, एक बार मैं ये भी करता हूँ, इसको हम कर देते हैं आगे।
हाँ थोड़ा सा आगे। इसको। एक सेकंड एक सेकंड मैं अपने हिसाब से एडजस्ट करता हूँ इसको जिससे कि तकिया बन जाए करना। हाँ यहाँ पे हम कर सकते हैं आराम से।
ये देखिए अब यहाँ पर हमने सीट कर दी है पूरी पीछे, इसको कर दिया है पूरा आगे, लेकिन उसके बावजूद भी इतना गैप है यहाँ पर, है ना।
ये थोड़ा दिक्कत।
तो ये भाई काफ़ी ऊंचा नीचा हो रहा है, एक तो यहाँ काफ़ी ऊंचा हो गया, एक वहाँ उधर ज़्यादा काफ़ी ऊंचा हो गया, बीच में हो गया गैप।
वो चीज़ नहीं है कंफर्टेबल नहीं है।
मतलब आप इसमें इस तरह से आराम नहीं कर सकते जैसा कि हम सोच रहे हैं कि एक रात बिता लो, भाई बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी।
इससे ज़्यादा तो वो
बहुत, एक तो पूरे दिन आप घूमोगे, ड्राइव करोगे, थकान, उसके बाद आप जो है इसमें अगर ढंग से सो नहीं पाए तो आपका ट्रिप बेकार, मतलब इसमें सोने वाला सिस्टम आप नहीं बना सकते। तो ये है भाई फाइनली सिस्टम, इससे ज़्यादा आप इसमें कुछ नहीं कर सकते। अगर इससे ज़्यादा आपको कुछ करना है तो सीट जो खोल, जो यहाँ से खुलती है उसके लिए रिंच पाना वगैरह आपको लेकर चलना होगा। उससे क्या होगा, ये थोड़ी इससे इसके पास आप लगा सकते हो यहाँ पर, है ना, तो ये गैप थोड़ा कम कर सकते हो, ख़त्म तो नहीं होगा, थोड़ा कम कर सकते हो। बाकी इससे ज़्यादा आप इसके अंदर कुछ भी नहीं कर सकते। हाँ, अगर करना चाहो तो उसके लिए आपको बहुत सारे सामान लेकर चलने पड़ेंगे। एक तो आपको इतना मोटा गद्दा लेकर चलना पड़ेगा फोम का, जिससे कि आप इसको इसकी लेवल में ले आओ, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, फिर आप लगेज कहाँ रखोगे, है ना। दूसरा रेंज पाना, आपको सीट खोलनी है, सीट कसोगे, तो ये बहुत ज़्यादा हेक्टिक चीज़ हो जाएगी। मुझे नहीं लगता ऐसा कोई करना चाहेगा अगर कोई कहीं घूमने जाता है तो। तो भाई इसके अंदर फाइनली जो नतीजा है वो ये है कि आप इसमें कंफर्टेबली सो नहीं सकते। हाँ, घंटे दो घंटे रेस्ट कर सकते हो, वो चाहे आप आगे फ्रंट वाली सीट्स को बैक करके कर लो या फिर इस तरह से कर लो, लेकिन आप पूरी रात इसमें आराम नहीं कर सकते, सो नहीं सकते। तो भाई ये है एक नेगेटिव पॉइंट, आप इसको नेगेटिव बोल सकते हो।
इसके अंदर ecosport टाइटेनियम के अंदर। लेकिन अगर आपके पास स्पोर्ट वेरिएंट है जिसमें कि पीछे एडजस्टेबल ट्रे मिल जाती है तो उसमें आप थोड़ा इसको बना सकते हो रेस्ट करने लायक। लेकिन मुझे लगता है देखिए कार की जो लंबाई है वो दोनों की सेम है, तो उसमें भी आप कंफर्टेबली सो तो नहीं पाएंगे, लेकिन हाँ दो चार घंटे ये है ईजीली आप उसमें आराम कर सकते हैं, जो कि इसके अंदर भी पॉसिबल नहीं है। तो ये है भाई इस टाइटेनियम वेरिएंट का एक नेगेटिव। अगर आपको ये सुविधा चाहिए कि आप रियर सीट फोल्ड करके या सिक्सटी फोर्टी सीट आपको चाहिए और एडजस्टेबल जो पीछे boot की ट्रे है वो चाहिए, तो उसके लिए आपको स्पोर्ट वेरिएंट लेना होगा, जिसके अंदर आपको दो लाख रुपए करीब एक्स्ट्रा पे करने होंगे। तो अगर आपको ये सारी सुविधाएं चाहिए तो भाई आप दो लाख रुपए एक्स्ट्रा डालिए, तब आप उसका आनंद ले पाएंगे। और अगर ये चीज़ आपको मैटर नहीं करती है हमारी तरह, अब हमारा तो छोड़िए, हम तो भाई ले ही चुके हैं इसको, तो उसके लिए आप जो है आपको रूम लेना होगा। रूम लेकर ही आप अपनी रात बिता सकते हैं, आराम कर सकते हैं। बाकी मैंने बहुत सी वीडियोस देखी हैं जिसके अंदर लोग एडजस्ट मतलब उसमें काम करा लेते हैं, एडजस्टेबल सीट्स वगैरह करा लेते हैं। अगर आप वो कराना चाहें तो करा सकते हैं, बाकी मेरा ऐसा कोई विचार नहीं है भाई। मैं एक महंगे रूम की जगह सस्ता रूम लेना पसंद करूंगा, बजाय अपनी गाड़ी में कुछ एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट कराने के। तो ये था भाई आज के लिए, और उम्मीद करता हूँ आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। जिन जिन लोगों को इस वेरिएंट को लेकर डाउट्स थे, जैसा कि मुझे भी था, मेरे भी डाउट्स आज क्लियर हो गए कि हम इसमें रात में आराम नहीं कर सकते। तो आज के लिए यही है भाई। अगर वीडियो पसंद आ गया हो तो इसको लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए मिलेंगे जल्द एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।